हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों, आप सभी की बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी कि सर Haryana_पुलिस Male Constable के ऊपर जानकारी दें। देखो, हमने कितनी बार वीडियो बनाई है, लेकिन ये वीडियो आपके लिए कुछ हटकर हम बना रहे हैं और आपके लिए एक अच्छी खबर हम दे रहे हैं इस वीडियो में। खासकर ये वीडियो उन भाइयों के लिए जिनके नंबर 40 से 45 के बीच में प्रश्न जिनके ठीक है, क्वेश्चन जिनके ठीक हैं, उनकी हम बात कर रहे हैं। तो भाई वो अपनी रेस की तैयारी ज़रूर करें, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ हर शिफ्ट में चार-चार एग्जाम हुए, यानी कि चार-चार प्रश्न पत्र अलग-अलग आए हैं, यानी कि टोटल जो आपके 24 सेट बने हैं। कितने सेट बने हैं? 24 सेट बने हैं। और थोड़ा सा आपको अलग से बताने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में। देखो, हर शिफ्ट में लगभग डिफरेंस देखने को मिला है, यानी कि जो 31 का एग्ज़ाम है, एक का एग्ज़ाम है या दो का एग्ज़ाम है, उसमें डिफरेंस है भाई, ठीक है। और इसमें जो सबसे बड़ा जो सरप्राइज होगा, जिन भाइयों के नंबर कम है या जिनकी शिफ्ट अच्छे लेवल की शिफ्ट थी और जिनका स्कोर कम हुआ, उन्हें भाई एक प्रकार से सरप्राइज मिलेगा। और आप सभी जानते हैं कि जो HSSC है वो उल्टे सीधे करने में, यानी कि जो उलट फेर करने के काम ज़रूर करता है, और इसके लिए वो मतलब कि एक प्रकार से हम कह सकते हैं विख्यात भी है, क्योंकि वो ऐसे ऐसे काम करता है कि आपको कहीं भी नज़र नहीं आएंगे। तो भाई ये बात अपने दिमाग में ज़रूर बिठा लें अच्छे से कि ये ना सोचें कि हमारे 40 से 45 प्रश्न हैं और हमारा सिलेक्शन नहीं होगा। तो ये जो आपके लिए प्लस पॉइंट है, जो सरकार आपको उपहार देगी, जो आपका HSSC आपको उपहार देगा, तो ये सबसे बड़ा सरप्राइज हो सकता है आपके लिए नॉर्मलाइजेशन का। कौन सा? नॉर्मलाइजेशन का। ये जो नॉर्मलाइजेशन है, इसमें मैं आपको रियल में बता रहा हूँ और कोई आपको जानकारी भी नहीं देगा, बाकी जो होगा वो ऊपर वाले पर डिपेंड है। इसमें आपके 5 प्रश्न भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं, 6 प्रश्न भी बढ़ सकते हैं, 8 प्रश्न भी बढ़ सकते हैं, 10 प्रश्न भी बढ़ सकते हैं, 12 प्रश्न भी बढ़ सकते हैं। तो ये जो नॉर्मलाइजेशन का खेल है, तो इसको ध्यान में रखें भाई। आप ये ना सोचें कि हम मतलब कि घायल हो गए हैं, यानी कि जो शेर घायल हो जाता लेकिन वो कभी हारता नहीं है, लेकिन फिर भी जीत जाता है। तो मतलब भी आप ये सोच कर चले कि आप भी एक घायल शेर की तरह हैं भाई, ठीक है। आप हारे नहीं हैं, घायल हुए हैं, तो इस घायल को आप ठीक कर सकते हैं, इस घाव को आप भर सकते हैं और फिर से आप आगे बढ़ सकते हैं। और ये जो उलटफेर होगा नॉर्मलाइजेशन का, ये आपको आगे बढ़ाएगा। तो ये बात ध्यान में ज़रूर रखें, आपके लिए प्लस पॉइंट है, इसलिए हम आपसे बार-बार कह रहे हैं कि रेस की तैयारी करते रहें। और मैंने देखा है कि कुछ भाइयों के मेरे पास मैसेज आ रहे हैं कि सर क्या अभी Male Constable का रिजल्ट नहीं आएगा? तो भाई ऐसी मेरे पास कोई सूचना नहीं है कि भाई अभी रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन हमने इसके ऊपर वीडियो डाली है और अगर ऐसी कोई खबर हुई तो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। बाकी रिजल्ट जल्दी ही डिक्लेयर होगा, फिलहाल भी यही जानकारी है।
अगर कोई मतलब कि डिफरेंस हुआ कि भाई टाइम लगेगा, थोड़ा सा चेंज होगा, तो हम आपके साथ वो जानकारी भी शेयर करेंगे। तो ये उनके लिए मैंने वीडियो बनाई है जो मतलब कि एक प्रकार से मतलब शांत बैठ गए हैं आराम से घर और उनको लगता है कि हमें नौकरी नहीं मिल सकती। तो भाई ये ना सोचे, एक नॉर्मलाइजेशन है, वो एक घायल शेर की तरह है और वो कभी भी ठीक होकर मतलब कि फिर से प्रहार कर सकता है। तो आप ऐसा ही समझें कि आपके लिए वो प्लस पॉइंट है। अगर मानकर चलते हैं आपको दस या आठ परसेंट का मतलब कि नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा हो गया, तो भाई आप फिर क्या करेंगे अगर आपने रेस की तैयारी नहीं की। तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि चालीस पैंतालीस वाले भी शांत ना बैठें। एग्जाम की तैयारी तो आपने की है, उसके साथ साथ अब आप अगले एग्जाम की भी तैयारी करते रहें और रेस की भी तैयारी करते रहें। तो एक जानकारी थी आपके साथ शेयर की है और मुझे उम्मीद है कि ये जो वीडियो में हमने आपको जानकारी दी है आपको ज़रूर मोटिवेट करेगी। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।